गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी को नमस्कार, प्रणाम। एब्रीविएशन से रिलेटेड प्रीवियस क्लास के अंदर ए और बी तक पढ़ लिया था। आज लेटर नंबर सी से स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर सब्जेक्ट के अंदर एब्रीविएशन से रिलेटेड क्वेश्चन पाँच से दस आते हैं। तो जो स्टूडेंट अपने एब्रीविएशन पहले नहीं देखे हैं तो पहले वाला पार्ट देख लें, और ये पार्ट है वो सेकंड है। आज अपन पढ़ने वाले हैं इस लेटर नंबर सी से स्टार्ट करेंगे। देखिएगा, सबसे पहले बात करते हैं सी एच एन। अब इसके अंदर C S N community health nursing, community community health nursing, community health nursing, या आप लिख सकते हैं child health nursing, child health nursing, कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद में दूसरा है सी एस एफ, क्या लिखा हुआ है? C S F, cerebro spinal fluid. क्या है? Cerebro, cerebro spinal fluid, cerebro spinal fluid. उसके बाद में है C B R, crude birth rate, C R U, crude birth rate. ये जो, अ, जितने भी एब्रीविएशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको प्रीवियस क्लास के अंदर भी बताया था कि इतने एब्रीविएशन तो आपको याद करके जाना ही है, ये तो आएंगे ही आएंगे क्योंकि बुक्स के अंदर बहुत सारे हैं। मैंने एक सिलेक्टेड कर लिया है बहुत जो प्रीवियस टेन ईयर के अंदर आए हुए हैं, साथ ही साथ में जो मेरे को इंपॉर्टेंट लगा उसको मैंने ऐड किया है। तो इससे बाहर मेरे हिसाब से एक भी नहीं जाएगा, तो आसानी के साथ में इसको याद करें। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग या child health nursing, C S F cerebro spinal fluid, C B R crude birth rate, उसके बाद में सी सी यू, जैसे आई सी यू होता ना, ICU intensive care unit, CCU में क्या होगा? Critical, critical care unit, care unit. और एक होता है आईसीयू, यहां पे लिख देता हूं ICU, intensive, intensive care unit, care unit.
ठीक, जैसे बोले ना कि आईसीयू में भर्ती है या सीसीयू में भर्ती है, तो ये जो यूनिट है वो बहुत रिस्की होते हैं, जिसमें बहुत सीरियस पेशेंट एडमिट होते हैं। उसके बाद में है केयर, इसकी फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। कोऑपरेटिव फॉर, लिखिएगा कोऑपरेटिव फॉर अमेरिकन, यहां लिख देता हूं American relief relief cooperative for American relief everyone, everyone यहां लिख देता हूं everyone, cooperative for American relief everyone, ठीक है, इसका ये फुल फॉर्म रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं सीएससी। सीएससी जैसे सब सेंटर, सब सेंटर जिस सब सेंटर, पीएससी और सीएससी, ये जो हेल्थ सेंटर है, जो उप केंद्र होते हैं, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र होते हैं, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र होते हैं। तो CSC community health centre, community health C, C O double M, ठीक है ना, C O double M U N I T Y, community health centre, community health centre यह रहेगा। हेलो, हाँ जी, अभी मेरा क्लास चल रहा है, अभी नहीं हुआ, मतलब आप दो घंटा बाद में या शाम को छः बजे कॉल करो मेरे को, ठीक है। अब सीएससी के बारे में बात कर लिया, देखिएगा कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, उसके बाद में है C M O, C M O chief medical officer, क्या है? Chief medical, medical officer, chief medical officer, chief medical officer CMO. उसके बाद में C H F congenital heart failure, congenital heart failure, heart failure, उसके बाद में है सी एस एस एम, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इसके अंदर है child surveillance, child surveillance and safe motherhood, safe motherhood, safe motherhood, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। Child surveillance and safe motherhood. Next बात करते हैं CCT, control cord traction, control cord traction, control cord traction delivery के टाइम में दिया जाता है। कंट्रोल कॉर्ड है उसको ट्रैक्शन किया जाता है, कंट्रोल कॉर्ड ट्रैक्शन। नेक्स्ट बात करते हैं C G H S, central government health service, central government health service. उसके बाद में है सीपीआर। सीपीआर जब हार्ट काम करना बंद कर दें, रेस्पिरेशन नहीं ले पाए, उस कंडीशन में वो जो कंप्रेस किया जाता है वही है सीपीआर। देखिएगा सीपीआर के अंदर cardiopulmonary resuscitation, cardio pulmonary resuscitation, cardiopulmonary resuscitation. उसके बाद में सीबीसी, सीबीसी के बारे में बात करें, complete blood test, sorry count, CBC की क्या है, complete blood count, complete blood count. उसके बाद में है सीआरएफ, क्रोनिक रीनल फेल्योर। क्या है? Chronic renal failure.
chronic renal renal failure. ये इस प्रकार से आपको लिखना है, बिल्कुल सरल है, बस थोड़ा सा आपको याद करना होगा और स्पेलिंग याद करनी होगी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं CST, contraction stress test, contraction stress test delivery के अंदर किया जाता है कि कॉन्ट्रैक्शन के टाइम में कितना स्ट्रेस रहता है, ठीक है। सी एस एस डी मैंने आपको पहले लिखा दिया है, child child surveillance and safe motherhood. उसके बाद में COPD, chronic obstructive pulmonary, chronic obstructive pulmonary disease, chronic obstructive pulmonary disease, CKD chronic kidney disease, chronic kidney disease. एक आया था पहले आरकेडी, नहीं सीकेडी आया था, chronic CRD chronic renal disease आया था। उसके बाद में था नेक्स्ट है ये वाला इंपॉर्टेंट है बच्चों, सीएबीजी। सीएबीजी के अंदर कोरोनरी आर्टरी बाईपास ग्राफ्टिंग, जब हार्ट की जो आर्टरी है, कोरोनरी आर्टरी है, वो ब्लॉक हो जाती है, ऐसी कंडीशन में बाईपास ग्राफ्टिंग किया जाता है। देखिएगा, coronary artery bypass bypass grafting, coronary artery bypass grafting, जिसको सीएबीजी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको लिखना है। साथ ही साथ में नेक्स्ट सी से संबंधित और लास्ट है सीएमवी, साइटोमेगालोवायरस, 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 सीएमवी, साइटोमेगालोवायरस, ठीक है। अब सी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट एब्रीविएशन थे वो मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है। साथ ही साथ में नेक्स्ट देखते हैं लेटर नंबर डी। अब लेटर नंबर डी के अंदर जो इंपॉर्टेंट है Next DGSS, direct general health service, क्या है? Direct general health service. DOTS वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार लगा दीजिएगा, डॉट्स वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉट्स वाली ये जो एब्रीविएशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम के अंदर आया आता है, इसको वीवीआई के अंदर डालें, VVI direct observe, direct observe treatment, treatment short course, short course therapy, direct observe treatment short course therapy, ये इसका फुल एब्रीविएशन है, फुल फॉर्म है, ध्यान रखना है। डॉट्स जिसके अंदर आपने देखा होगा टीबी वाले मरीज जो दवाइयां नहीं लेते थे पहले, फिर डॉट्स स्ट्रेटजी आई जिसमें मरीज को डायरेक्ट सामने दवाई दी जाती है, हेल्थ टीम के सामने मरीज दवाई लेता है, घर चला जाता है। इससे 100% दवाई मरीज खा रहा है ये पता किया जा सकता है। Direct observe treatment short course therapy. उसके बाद में डीपीटी तो आप जानते हैं, diphtheria pertussis tetanus, diphtheria pertussis tetanus, diphtheria pertussis और टिटनस, डीपीटी। नेक्स्ट बात करते हैं डीडीटी। डीडीटी का छिड़काव करते हैं, वही है डीडीटी। डीडीटी के अंदर dichloro, dichloro diphenyl Trichloro ethane, dichloro, dichloro diphenyl और टी से है ट्राइक्लोरो इथेन, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। DDT. DHF dengue haemorrhagic fever, dengue haemorrhagic, haemorrhagic fever, dengue haemorrhagic fever. आपने देखा होगा डेंगू के अंदर तीन स्टेज आती है, dengue fever, dengue haemorrhagic fever और डेंगू शॉक सिंड्रोम। तो dengue haemorrhagic fever. DM diabetes mellitus, diabetes mellitus, diabetes mellitus चीनी की बीमारी। नेक्स्ट बात करते हैं डीएमपीए, हार्मोन है, कॉन्ट्रासेप्टिक हार्मोन है, डिपोट मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन एसीटेट, लिखिएगा depot, depot medroxy progesterone acetate, acetate, depot medroxy progesterone acetate. DNA D, हाँ दीपक उसको क्लीन कर देना, अरे क्लीन कर दे, क्लास चल रहा है मेरा। हाँ क्या बोला? अच्छा ठीक है, ठीक ठीक जा।
ठीक ठीक, दिन में मिल लेना, दिन में मिल लेना मेरे से। ठीक ठीक। Deoxyribo nucleic acid, deoxyribo nucleic nucleic acid, deoxyribo deoxyribo nucleic acid DNA. इसके बाद में DNC, dilate and dilation, dilation, dilation and curettage, dilation and curettage, DNC. Dilation या dilatation, dilatation, dilatation and curettage. ये ऊपर वाला थोड़ा सा हटा देना। And dilace, dilatation, dilatation and curettage. DNC करते हैं ना, जब एबॉर्शन कंडीशन होती है तो यूट्रस को क्लीन करते हैं, डायलेट और क्यूरेटेज करते हैं। उसके बाद में है डीआईसी, डिसेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोएगुलेशन। क्या है डीआईसी में लिखिएगा disseminated, disseminated intravascular, intravascular coagulation, disseminated intravascular coagulation. Next है डीयूबी, डिसफंक्शनल यूटेराइन ब्लीडिंग। इसमें लिखिएगा Dysfunctional uterine bleeding, dysfunctional uterine bleeding. DVD, diarrhoea, vomiting, dehydration. DVD में क्या रहेगा? Diarrhoea, vomiting, headache, sorry dehydration, dehydration, diarrhoea, vomiting और डिहाइड्रेशन, डीवीडी, डायरिया, वॉमिटिंग और डिहाइड्रेशन। नेक्स्ट बात करते हैं DVT, deep vein thrombosis, thrombosis, deep vein thrombosis, deep vein thrombosis. DMC, disaster, disaster management, management committee, disaster management committee, disaster management committee. इस प्रकार से आपको लिखना है। लेटर नंबर सी और डी के बारे में बात कर लिया है। नेक्स्ट लेटर नंबर ई के बारे में बात करते हैं। लेटर नंबर ई, ई के अंदर बात करें ईडीटी। जब महिला प्रेग्नेंट होती है तो उनका ईडीडी देखा जाता है कि कब ईडीडी है। Expected date of delivery, expected date of delivery, expected date of delivery, understand. Next बात करते हैं E F A, essential fatty acid, essential fatty acid, essential fatty acid. एक होता है essential amino acid, essential amino acid, essential fatty acid, essential amino acid, ECF extra cellular fluid, extra cellular F L U I D fluid. एक होता है आईसीएफ इंट्रासेलुलर फ्लूइड, आईसीएफ भी यहां लिख लीजिएगा, ध्यान रखिएगा। ICF intracellular fluid, ECF extracellular fluid. इसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं ईसीजी और ईईजी और इलाइजा, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है। इसको वीवीआई के अंदर डालिए, इसको भी वीवीआई के अंदर डालिए और इसको भी वीवीआई के अंदर डालिए। ईईजी, ईसीजी कौन नहीं जानता ईसीजी के बारे में? Electrocardiography, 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 EEG electroencephalography, electro, electro encephalography, electroencephalography. Next बात करते हैं ELISA, enzyme linked immuno sorbent assay, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इसको वीवीआई के अंदर डाल दीजिए बच्चों, ये वाला है बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार पूरा पूरा एब्रीविएशन पढ़ लेते हैं, उसके बाद में वापस एक पूरा लिस्ट बनाएंगे कि इसमें से भी कौन सा याद करना है, एक वीडियो उसका भी बनाऊंगा। उसके बाद में नेक्स्ट है EPI, EPI expanded, expanded programme on immunisation, immunisation. इसके बाद में उसको आगे जाकर के कौन से प्रोग्राम में कन्वर्ट किया था? यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंदर, expanded programme on immunisation, EPI, expanded programme on immunisation. Next है <coughs> ईएसआई। ईएसआई हॉस्पिटल होते हैं employ state insurance, employ, employ, employ state insurance, employ state insurance, ये इसका फुल फॉर्म है ईएसआई। नेक्स्ट बात करते हैं ईसीटी, इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी, जो साइकेट्रिक पेशेंट के अंदर दिया जाता है ECT therapy, electro convulsive therapy, electroconvulsive therapy ECT. उसके बाद में एक यहाँ पे साइड में भी था, ईएनएस नहीं होता है, ईपीएस होता है, इसको लिख लीजिएगा ईपीएस, ईपीएस। ई का मतलब extra pyramidal, pyramidal syndrome, extra pyramidal syndrome. तो इस प्रकार से लेटर नंबर सी, डी और ई के बारे में आज इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहें। आज इतना ही, धन्यवाद।